Hello everyone, welcome to Saroj Mishra YouTube channel. मेरे यूट्यूब चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। सरकारी शिक्षक भर्ती नोटिफिकेशन रिलीज हुई है, इसमें परमानेंट पोस्ट हैं, काफ़ी सारे सब्जेक्ट्स के लिए वैकेंसीज हैं और ऑल स्टेट अलाउड, दूसरे स्टेट के कैंडिडेट जो इंटरेस्टेड होंगे, एलिजिबल होंगे, अप्लाई कर सकते हैं। किसी भी टीचर ट्रेनिंग की ज़रूरत नहीं है, टेट CTET की भी ज़रूरत नहीं है। सिर्फ आपके पास जो है ना रिलेटेड सब्जेक्ट में आ, जो भी क्वालिफिकेशन मांगी गई है वो होनी चाहिए, बट BEd, डीएड, डीएलएड किसी भी चीज़ की कोई भी टीचर ट्रेनिंग नहीं चाहिए, कोई भी टेट या CTET नहीं चाहिए। तो ऐसी अपॉर्चुनिटी बहुत कम आती है। तो चलिए बाकी डिटेल हम आगे चेक कर लेते हैं कि कौन-कौन से सब्जेक्ट में वैकेंसीज हैं, कितने नंबर ऑफ सीट्स हैं, जॉब लोकेशन, एप्लीकेशन फ़ीस क्या है, लास्ट डेट क्या है, कैसे एप्लीकेशन करनी है और जितने भी हाईलाइट्स होते हैं एडवर्टीजमेंट के वो सारी चीज़ें हम आगे वीडियो में चेक करते हैं। आपका एक सवाल रहता है कि क्या बाहरी राज्यों के कैंडिडेट अप्लाई कर सकेंगे? बिल्कुल कर सकेंगे अप्लाई, लेकिन प्रोसेस के लिए आपको वहां पर जाना पड़ेगा, रिक्रूटमेंट प्रोसेस के लिए जो भी रिटन एग्जाम होगा। तो बाकी डिटेल आगे। सबसे पहले वैकेंसी है बायोलॉजी में, टोटल एट वैकेंसीज हैं। जनरल कैटेगरी के लिए ओसी करके लिखा है जिसमें फोर वैकेंसीज है। केमिस्ट्री में टोटल थर्टी सिक्स वैकेंसीज है। डांस में भी वैकेंसी है टोटल फोर। इंग्लिश सब्जेक्ट में ओसी जहाँ पर लिखा है ना, ओसी का मतलब होता है ओपन कैटेगरी, जनरल कैटेगरी, तो ट्वेंटी फोर वैकेंसीज हैं। फाइन आर्ट में फोर वैकेंसीज हैं, आर्ट में ट्वेंटी एट वैकेंसीज हैं, लाइब्रेरी में एट वैकेंसीज हैं, मैथमेटिक्स में थर्टी टू वैकेंसीज हैं, म्यूजिक में फोर वैकेंसीज हैं, फिजिकल एजुकेशन जिसमें कि एमपेड वाले candidate, master in physical education twelve vacancies हैं, फिजिक्स में थर्टी सिक्स वैकेंसीज हैं। इसके अलावा साइकोलॉजी में भी वैकेंसीज हैं, साइकोलॉजी में फोर वैकेंसीज हैं, तेलुगु में सिक्सटीन वैकेंसीज हैं, योगा में फोर, टोटल टू हंड्रेड ट्वेंटी vacancies हैं। इसके लिए क्वालिफिकेशन क्या चाहिए वो चेक करेंगे। जैसे फॉर एग्जांपल मैं एक सब्जेक्ट लेके आपको बता रही हूँ, हर सब्जेक्ट का अलग अलग लिखा है, लेकिन एक ही है सभी सब्जेक्ट के लिए क्वालिफिकेशन। तो पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री मतलब मास्टर डिग्री होना चाहिए। अभी आर्ट सब्जेक्ट है तो एमए होना चाहिए, अगर साइंस सब्जेक्ट है तो एमएससी होना चाहिए, अगर कॉमर्स है तो एमकॉम होना चाहिए। इसी तरीके से फिफ्टी परसेंट या अबव मार्क्स के साथ में पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री होना चाहिए, बस इतना ही मांग रहे हैं। पचास प्रतिशत या अधिक अंकों के साथ में रिलेटेड सब्जेक्ट में पोस्ट ग्रेजुएट होना चाहिए, बस इतना ही मांग रहे हैं। तो post graduation master degree related subject में फिफ्टी परसेंट या अबव मार्क्स के साथ अगर आपके पास है तो आप अप्लाई कर सकते हैं, आपका सब्जेक्ट अगर है तो। नोटिफिकेशन रिलीज कहाँ से हुई है, एज क्राइटेरिया ये भी चेक करेंगे। नोटिफिकेशन जो रिलीज हुई है वो है recruitment of faculty position in Rajiv Gandhi University of Knowledge Technologies. तो लेक्चरर की पोस्ट है, लेक्चरर की पोस्ट है, लेकिन कुछ भी नहीं मांग रहे हैं, सिर्फ पोस्ट ग्रेजुएट होना काफ़ी होगा। तो ऐसी अपॉर्चुनिटी बहुत कम मिलती है। आप में से बहुत सारे कैंडिडेट कहते हैं कि हम परसुइंग हैं, हमारा अभी डिग्री कम, हमारा जो BEd है कंप्लीट नहीं हुआ, CTET नहीं हुआ वगैरह, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर पोस्ट ग्रेजुएट हैं तो अप्लाई कर दें। रेगुलर वैकेंसीज है, यहाँ पर लिखा ही हुआ है।
मेरे बताने की भी अगर ज़रूरत ना पड़े, इसको आप पढ़ेंगे तो भी आप देखेंगे कि रेगुलर वैकेंसीज हैं। अब इसका पे स्केल क्या है, क्वालिफिकेशन क्या है, ये नोटिफिकेशन रिलीज हुई है आंध्र प्रदेश से, जैसे मैंने आपको बताया। तो अगर आप अप्लाई करेंगे तो रिक्रूटमेंट प्रोसेस के लिए आपको आंध्र प्रदेश जाना होगा, ये एक प्रॉब्लम रहेगी, बट बिल्कुल परमानेंट पोस्ट है और गवर्नमेंट की पे स्केल रहेगी। लास्ट डेट जो रहेगी ऑनलाइन एप्लीकेशन की 28 नवंबर रहेगी। Last date for online application is 28 November and hard copy के लिए, हार्ड कॉपी सबमिशन के लिए 27 नवंबर, 27 नवंबर आप हार्ड कॉपी एप्लीकेशन कर सकते हैं। तो ये हो गया। इसके बाद लेक्चरर की पोस्ट है जिसमें कि 220 वैकेंसीज टोटल आपको देखने को मिल रही हैं। और इसमें क्या लिखा है, university invites application from Indian citizen and also overseas citizen of India. तो इसमें अब कुछ कैंडिडेट का रहता है कि कहाँ पढ़ाना पड़ेगा, तो इसमें आपको जूनियर कॉलेज हो सकता है या फिर इंजीनियरिंग कॉलेज मोस्टली हो सकता है, तो उसमें कुछ ज़्यादा सिलेबस नहीं रहता है इतना। Application in the prescribed format are invited online for the following regular vacancies of teaching positions for various department on direct recruitment basis. OC जहाँ लिखा हुआ है तो साउथ में जो है ना जनरल कैटेगरी को यहाँ पे हम लोग इधर इस साइड के एडवर्टीजमेंट आपको यूआर देखने को मिलता है और उधर के वैकेंसीज में आपको ओसी या जीटी देखने को मिलेगा, जनरल टर्न या ओपन कैटेगरी ऐसा लिखा रहता है। तो काफ़ी वैकेंसीज ऑलरेडी दी हुई हैं। अब इसमें एज क्राइटेरिया क्या है, पे स्केल क्या है वो देख लेते हैं, एप्लीकेशन फीस कितनी है वो देख लेते हैं। लेक्चरर की पोस्ट है, आंध्र प्रदेश स्टेट गवर्नमेंट का है ये, तो स्टेट गवर्नमेंट का पे स्केल मिलेगा 57,100, बहुत ज़्यादा पे स्केल है, अच्छी पे स्केल है, क्योंकि आप अगर देखेंगे नेट पीएचडी सब करके असिस्टेंट प्रोफेसर का जो पे स्केल रहता है लगभग लगभग उतना ही दे रहे हैं लेक्चरर को यहाँ पर, और सैलरी सिक्सटी फाइव सेवेंटी पैंसठ सत्तर हज़ार रुपये आपकी सैलरी इसमें बनती है। अब इसमें जो एज क्राइटेरिया है वो भी चेक करेंगे हम, एज कहाँ पर दिया हुआ है देख लेते हैं। उसके बाद अभी तो एक एक सब्जेक्ट के लिए अलग अलग लिखा हुआ है कि हर सब्जेक्ट का सेपरेटली लिखा हुआ है। तो ऑनलाइन अप्लाई करना है, साथ ही साथ आपको ऑफलाइन भी अप्लाई करना है, दोनों मोड में आपको एप्लीकेशन करनी है। एप्लीकेशन फ़ीस बहुत ज़्यादा है, ये आपको ध्यान देना है। S C S T P W B D जो आंध्र प्रदेश के रहेंगे उनके लिए 2000, बाकी सभी कैंडिडेट्स के लिए 2500 rupees. Indian overseas citizen of India भी अप्लाई कर सकते हैं, उनके लिए डॉलर में रहेगा तो 4200 रुपीज़ जो है सैलरी होने वाली है। तो ये हो गया। और जब आप ऑनलाइन अप्लाई कर देंगे तो the candidate has to write the post applied for lecturer, ये एनवेलप के ऊपर लिख के सारी चीज़ें अटैच करके फिर आपको दिए गए एड्रेस पर, ये एड्रेस दिया हुआ है पेज नंबर 12 पर, इस एड्रेस पर आपको भेजना है। लेकिन आपको उसके पहले पढ़ना है कि क्या-क्या चीज़ें एनवेलप के अंदर में एनक्लोज करनी है, तो क्या-क्या चीज़ें हैं जो एनवेलप में एनक्लोज करनी है वो यहाँ पर लिखा हुआ है, तो इसको जो है आपको देख लेना है।
एज क्राइटेरिया के लिए। सिलेक्शन कैसे होगी वो देख लेते हैं। पेज नंबर थर्टीन पर आपको आना है एडवर्टीजमेंट के पेज नंबर थर्टीन पर। द स्क्रीनिंग और written test will be computer based test. 150 multiple choice question रहेंगे और वन एट्टी मिनट्स आपको टाइम दिया जाएगा, मतलब तीन घंटे का टाइम दिया जाएगा। हर क्वेश्चन के लिए तीन मार्क रहेंगे, मतलब साढ़े चार सौ, फोर फिफ्टी मार्क्स का जो है पेपर रहेगा। और वन निगेटिव मार्किंग मार्क रहेगा, मतलब निगेटिव मार्किंग रहेगी, यस, तो आप तुक्के नहीं लगा सकते। और इसमें जो subjects writing test for notified position, इसके लिए दिया होगा सिलेबस वगैरह कुछ नीचे, तो वो आप चेक कर सकते हैं। क्वालिफाइंग मार्क्स रहेगा रिटन टेस्ट में, जिसमें जनरल कैटेगरी के लिए फोर्टी परसेंट रहेगा। क्वालिफाइंग मार्क्स आपको फोर्टी परसेंट मतलब फोर फिफ्टी का फोर्टी परसेंट आपको लाना होगा। और अगर S T S T P W B D candidate है तो थर्टी परसेंट लाना होगा। एंड बैकवर्ड क्लास है तो थर्टी फाइव परसेंट, मतलब फोर फिफ्टी में आपको इतना परसेंट लाना होगा तो आप क्वालिफाई होंगे। तो फिर नेक्स्ट जो है स्टेप इंटरव्यू हो सकता है। और एकेडमिक क्वालिफिकेशन पर भी कुछ मार्क्स दे रहे हैं, स्कोर्स दे रहे हैं, ऐसा इन्होंने नीचे मेंशन किया हुआ है। एज क्राइटेरिया के लिए एज कहीं पर भी दिखाई दे नहीं रहा मुझे, बहुत स्क्रॉल डाउन स्क्रॉल अप करने पर भी दिखाई नहीं दे रहा है। लास्ट डेट अगर हाईलाइट्स देखना चाहते हैं कि इंपॉर्टेंट डेट की डेट क्या है, तो 20 नवंबर तक लास्ट डेट है, 28 नवंबर तक ऑनलाइन एप्लीकेशन कर सकते हैं, 27 नवंबर तक हार्ड कॉपी सबमिट कर सकते हैं पोस्ट या कुरियर से। 30 नवंबर को जो एलिजिबल इनएलिजिबल कैंडिडेट है उनकी लिस्ट ऑफिशियल वेबसाइट पर मिलेगी और एग्जाम की डेट वगैरह भी जारी नहीं की है। Criteria for shortlisting of candidate for interview of, फिर इंटरव्यू के लिए जो शॉर्टलिस्ट करेंगे उसमें एकेडमिक स्कोर भी ऐड करेंगे, रिटन टेस्ट के मार्क्स के साथ में एकेडमिक स्कोर भी। हालांकि ये पॉइंट मुझे थोड़ा क्लियर नहीं हुआ, लेकिन ये बताया गया। एज कहीं पर भी मेंशन किया हुआ नहीं, अपर एज लिमिट कहीं पर भी मेंशन नहीं किया हुआ है। मैंने सर्च वाला वो बटन प्रेस करके भी सर्च किया एज, बट एज दिखाई नहीं दे रहा। अगर आप में से किसी को एडवर्टीजमेंट में एज क्राइटेरिया नजर आए तो ज़रूर लिखें कमेंट सेक्शन में, मैं उसको पिन कर दूंगी। तो चलिए इसकी ऑफिशियल वेबसाइट एक बार देख लेते हैं। तो ये ऑफिशियल वेबसाइट की रिक्रूटमेंट सेक्शन है। होम से आपको फैकल्टी पोजीशन में देखिए, करियर में आपको क्लिक करना, Rajiv Gandhi university of knowledge technologies Andhra Pradesh. Suppose ये सपोज ये हम लोग ऐसे होम पेज पे आते हैं पहले, तो होम पेज पे ऐसे दिखाई देगा। उसके बाद यहीं पे ऊपर में ही स्क्रॉल हो रहा है तेजी से, recruit notification for recruitment of regular faculty, इस पर एक बार आप क्लिक करेंगे, वाइट स्ट्रिप में देखें यहाँ पे, तो इसमें ही जो है ना यहाँ पर ही आप कर दें क्लिक। इसको एक बार क्लिक करके देखते हैं क्या पेज ओपन हो रही है।
हाँ, तो ये पेज जैसे ही ओपन हो गई, इसमें सबसे नीचे आपको देखना है R G U K T college का नाम है शॉर्टकट में, detailed notification number five lecturer, download online application link. तो ज़्यादा वक्त नहीं है, 20 नवंबर तक ऑनलाइन एप्लीकेशन इस लिंक से कर सकते हैं, एडवर्टीजमेंट इससे पढ़ सकते हैं। फीस ज़्यादा है इसलिए पढ़ के अच्छे से देख लें। आंध्र प्रदेश अगर आप जा सकते हैं तभी आप भरें, नहीं तो फिर फीस जो है वेस्ट ना हो, इसके लिए सोच समझ के सारे डिसीजन लें। होम पेज की लिंक जो है ना आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो ये होम पेज रहेगी। Rajiv Gandhi University of Knowledge Technologies Andhra Pradesh और established by the government of Andhra Pradesh and recognised as per section two F of UGC act. तो गवर्नमेंट है, स्टेट यूनिवर्सिटी गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी है, तो पे स्केल गवर्नमेंट की रहेगी, रेगुलर पोस्ट है, परमानेंट है, जॉब सिक्योरिटी मिलेगी। फीस का प्रॉब्लम है, फीस ज़्यादा है। ऑफिशियल वेबसाइट के लिंक के लिए यहाँ पर भी देखिए कॉर्नर में रिक्रूटमेंट और यहाँ पे भी स्क्रॉल हो रहा है, क्योंकि फीस बहुत ज़्यादा है ना, तो फिर ये इनकी इनकम भी होती है। तो ऑफिशियल वेबसाइट के लिंक के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स को नीचे तक स्क्रॉल डाउन करके चेक कर लें, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ही मिल जाएगी। आप सभी को best wishes, thank you very much.